हेलो फ्रेंज तो आज की स्पीडियो में हमें एक नया ट्रिक से केंगे आप पहले से बहुत सारा ऐसा LED रिप्यार से जुड़ा ट्रिक देखे होंगे कि यहाँ पे एक LED को सौट कर दे और पूरा LED जलने लगा तो ऐसा करने से क्या होता है कि यहाँ पे जो वोल्टेज डिफर आता वह सौट कर दिया मतलब उस वोल्टेज यहाँ पे ज्यादा हो गया तो उससे क्या होता है कि जो और जितना भी LED यहाँ पे है और उतना दिन तक नहीं चल पाता क्यूंकि उस LED पर ज्यादा पेसर आता है तो इसलिए आज की इस वीडियो में एक ट्रिक दिखाऊंगा जिससे आपका LED बहुत दिन तक चलेगा और बाकी LED पर पेसर नहीं पड़ेगा तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हो जो LED खरब हो जा रहा है उस जागा पर आप 56 ohms का एक रेजिस्टेंस लगाई है 56 ohms का रेजिस्टेंस लगाने से यहाँ पे जो भी voltage difference होता है LED का बना रहता ह LED खरब हो गया लेकिन यहाँ पे रेजिस्टेंस लगाने से वो voltage गा difference रहता है और बाकी LED पर load परने नहीं देता इससे आपका LED बहुत दिन तक चलेगा यहाँ जो भी आपने LED के जगा रेजिस्टेंस लगाया इससे आपका बाकी LED का कोई नुकसान नहीं होगा इससे आप बहुत दिन तक चला सकतो LED को अगर आप इस जगह पर सौट कर देंगे हाँ जल्दी से रिपियर हो जाता है लेकिन ऐसा करने से बाकी LED बहुत दिन तक नहीं चलता वो थोड़ी दिन के लिए चलता है बाद में वो खड़ा बो जाता है लेकिन ऐसा करने से आपका LED बाल से जोड़ू सेयर करना तो आज के लिए इतना है बाई